Good morning students, बेटा आज हम पढ़ेंगे Digital Electronics का Introduction, First Unit, First Chapter आपका Digital Electronics के अंधर हम Digital Signals के बारे में बात करेंगे, Components के बारे में बात करेंगे, Digital Electronics में क्या-kya Devices लिउस होती ही, उसके बारे में बात करेंगे सबसे पहले जो signals हमारे पास होते हैं वे दो तरे के होते हैं analog और digital analog signal जो होते हैं continuous होते है nature में वो continuous होते हैं टूटते हैं break नहीं होते हैं जैसे ये आप देख सकते हो ये जो उपर वाला signal आपके सामने है ये आपका analog signal है continue चल रहाए है कहीं कोई break नहीं है, कुछ नहीं है तो इसकी जो values हैं, वो infinite values हो सकती है For example, इस signal की value शुरू ही 0 से और इसकी value गई 5 volt तक तो 0 से 5 के बीच में 1 भी आएगा, 2 भी आएगा, 1.1 भी आएगा 1.111 भी आएगा तो इसकी values infinite भी हो सकती है यह तो बात थी, analog signal की, analog signal जो होता है, continuous होता है nature में और infinite values उसकी exist कर सकती है अलगलग time पर अलगलग value होती है उसको बहुत है instantaneous value किसी particular instant पर उसकी क्या value उसके बाद आता है digital signal वैसे तो digital signal कहीं तरह के हो सकते हैं लेकिन एक digital signal आप इस paper में देख सकते हो यह आपका digital signal है तो इसके अंदर आप देख रहे हों सिर्फ दो value है या तो 1 है या फिर 0 है तो 1 जो है वो for example 5 volt जो है वो 1 को represent करी और 0 volt जो है वो 0 को represent करी तो इस तरह का signal होता है उसको हम digital signal कहते हैं या कहें कि binary signal हम उसको कहते हैं तो आपने सुना भी होगा कि computer के अंदर या electronics के अंदर generally क्या होता है कि वो 1010 की language समझते है तो कहने का मतलब है कि वो digital signal होता है वो शिर्फ digital signal को समझते है उसके लाबा उसे कुछ समझ नहीं आता वो शिर्फ 1010 इनको समझता है उसके लाबा वो कुछ नहीं समझते है ठीक है, तो इसके अंदर आपने ध्यान दिया हो कि जिसकी वैल्यू ज्यादा थी, जो पांच वोल्ट का सिगनल उसको मैंने वन का, जो जिरो वोल्ट का सिगनल उसको मैंने जिरो गा, तो ये positive logic है, जब हम high voltage को one लेते हैं और low voltage को zero लेते हैं तो ये positive logic होता है, उल्टा भी हो वाले को तो 0 कहें और low voltage वाले को 1 कहें तो उसको हम कहते है negative logic तो दोना दरह के logic हो सकते है negative logic भी हो सकते है positive logic भी हो सकते है ठीक है that depends on the application and need तो इसके अंदर तो value बेने आपको बताया कि या तो 5 volt है या 0 volt है लेकि जरूरी नहीं है ऐसा ही हो उल्टा भी हो सकते है वह अभी बताया कि भी वह return to zero non return to zero दो तरह के signals होते हैं आपके जो अभी ही आप signal देखे हो सबसे नीचे वाला जो डाइग्राम है इसमें आप देखे हो value आपकी जो zero वाली line है इससे उपर भी जा रही है और इससे नीचे भी जा रही है तो इससे उपर जो value जा रही है वह one है नीचे की दरफ जो जा रही है वह zero है तो मतलब 5 volt जो है वह one को represent कर रहा है जब हम जब हम ज्यादा voltage को one कहें और कम voltage को zero का तो ब fontяет लोजिक होता है, कम voltage को one को one करें ज्यादा voltage को zero रही है तो तो Noise return to zero, non-return to zero. तो binary signals के अंदर ये वाला जो पहले वाला मैंने आपको दिखाया था, जिसमें zero volt को भी हम कुछ मानते हैं, one या zero जो भी मानते हैं, उसको हम कहते है return to zero. और ये जो नीचे वाला signal है, ये नर्ज, non-return to zero. ये zero पे आके नहीं रुखता है, इसकी value कभी भी zero volt नहीं होती है. Zero हम मानते हैं, क्योंकि binary में one और zero के अलावा तो कुछ होता ही है. ठीक है, तो हमारे पास दो तरह के signals होते हैं, analog और digital. ठीक है, digital में वैसे बहुत तरह के signals हो सकते हैं, लेकिन जर्गरली जब digital की बात आती है, तो हम बात करते हैं, binary की. ठीक है, तो binary signals की हम बात करेंगे, और digital electronics के अंदर हम binary ही पढ़ेंगे, तो ऐसी जरूरत क्या पढ़ी कि भी analog होता है, digital होता है, क्यों हम analog पढ़ता है, क्यों हम digital पढ़ता है? जब से electronics बनी है, या electronics नहीं भी थी, सबसे पहले electronics की definition पर आते हैं, भी electronics होती है, electronics science की वो ब्रांच होती है, या engineering की वो ब्रांच होती है, जो electrons के flow को control करती है, या charge के flow को control करने की study करती है, जो electrons के flow की study नहीं करती, electrons के flow को control करने की study करती है, जो स्टैकि के सीवाटन पर जैसे किसारिया सकते हैं और watch आप यह साब मोले शेक्टार हो और waren उसको किसार एसे कंट्रोल करा जा सकते हैं कैसे बढ़ाए जाया हैं कैसे विदैंफेạnh कर आया है तो वो हमारे लिजी युजलेस है गाड़ी लेते हो या जब आप उसको दीरे चलना चाओ तो इस बीडर화 चाओ, जब इसको किस तरह से छलना चाओ यही सब कुछ वास spr05 किस जो driving our life नहीं भी थी तब भी आपके अनलोग सिगनल्स थे ठीक है तो बेसिकली अनलोग सिगनल्स है हमारा क्या मतलब है जैसे मैं बोल रहा हूं यह भी एक सिगनल प्रोड्यूस हो रहा है तो आप सभी ने बहुत ही कॉमन सी चीज़े देखी होगी माइक, माइक्रोफॉन जिसको कहत क्या है कि हम जो भी कुछ बोलते हैं म्यूजिक चलाता है portion पढ़ रहा है तो जहां पर आपने माइक की अफलिकेशन्स देखिए जहां भी माइक यूज होता है वहां पर आपने देखा होगा कि वह जो बोलता है उसको माइक करता है माइक उसको एक इलेक्ट्रिकल सिगनल मे convert कर देता है तो वो कैसा signal होता है वो analog signal होता है तो आपको पता है कि जो voice होती है वो भी क्या होती है एक signal होता है ठीक है एक wave होती है ठीक है एक wave होती है तो ये किस तरह के signals होता है analog signals होता है कोई भी चीज हम जो measure करते है pressure है, volume है, temperature है या आवाज की हमाँ भी बात करें कि यह सभी किस तरह की चीज़ें अगर हम इसको करें इलेक्ट्रिकल फॉर्म में तो भी यह आपके कैसे होंगे ऐनलोग होंगे। ठीक है अगर हमें डिजिटल चीज़ें तो हमें इनको कंवर्ट करना पड़ता है। generally 99.99% cases में क्या होता है signal जहां से भी generate होता है generally analog होता है उनको convert करना पड़ता है तब जाके वो digital बनता है कोई ना कोई वज़य तो होगी कि हम उसको convert करते हैं नहीं तो हमारा analog से ही अगर काम चल जाता है अगर अच्छा रहता है तो हम convert ही नहीं करते हैं, लेकिन उसके पीछे कोई reason है, इसलिए हम उसको convert करते हैं, वो हम आगे discuss करेंगे कि क्या reason है, तो analog signals के हम बात कर रहे थी, कि analog signals जो होते हैं, वो continuous होते हैं nature में, उनकी जो value है वो infinite हो सकती है, basically जब भी हम कोई analog signal बनाते हैं, तो sine wave बनाते हैं, ठीक है, वो आपने mathematics में पढ़ा होगा, कि sine theta होता है, theta की value जैसे जैसे change होती है, sine की value change होती है, तो उसकी जो value हो 0 से 1 के बीच में, या minus 1 से 1 के बीच में lie करती है, तो यह जो signal मैंने बनाया है, यह आपका pure sine wave को represent करता है, ठीक है, इसकी value 0 से maximum गई, फिर वापिस आई, 0 होगी, फिर negative में गई, फिर उपर आई, फिर positive में गई, फिर 0 होगी, ठीक है, तो यह sine wave होती है, ठीक है, sine wave से हमारा मतलब, जो sine आपने पढ़ा है, sine theta, post theta, tangent theta अगेरा अगेरा, उसमें जो आपने sine पढ़ा है, वो sine की बात हो रहे है, ठीक है, इसलिए हम इसको क्या बोलते है, sine wave होती है ठीक है, तो एक उताब bandwidth, bandwidth क्या होती है, bandwidth होता है कि कोई signal जो हम transmit कर रहे है, जो signal हम भेजना चारे हैं कहीं पर भी, किसी wire के थ्रू, space के थ्रू, किसी optical fiber के थ्रू, तो उस signal को transmit होने के लिए, देखो कोई भी signal जब तक उसके अंदर frequency variations नहीं होती, चलो frequency की बात आईए, तो frequency we discuss करते हैं, यह frequency होती है, frequency होती है कि एक second के अंदर कितने number of cycles होते हैं, cycles क्या होते हैं, अभी जो मैंने आपको signal दिखाया, उसके अंदर आपका signal एक बार उपर जाता है, zero वाली line से, फिर zero वाली line के नीचे आता है, तो एक second के अंदर वो कितना उस zero वाली line के उपर गया, कि positive half cycle बोलते हैं, नीचे वाले part को negative half cycle, चीक है, तो हमारे पास एक cycle जो होता है, complete cycle वो एक positive half cycle को और negative half cycle को मिला के बनाते हैं, तो एक second के अंदर, अगर आप इस diagram को ध्यान से देखोगे, तो यह time को represent करता है, यह आपके voltage यह current को represent करता है, देखो, उपर की तरफ मैंने arrow लगा रखा है, वहाँ पर मैंने लिखा है V, वो voltage को represent करता है, और जो horizontal वाली line है, उसके इदर मैंने लिखा है T, वो time को represent करता है, ठीक है, तो time के साथ, एक second के अंदर कितने number of cycles बनते हैं, वो आपका क्या होता है, frequency होती है, ठीक है, तो जब भी कोई signal होता है, जिसके अंदर कोई information होती है, ठीक है, तो signal के अंदर जो भी information होगी, information तभी signal के अंदर हो सकती है, जब उसका या तो amplitude चेंज होता हो, या उसकी frequency चेंज होती है, दोनों में से कोई एक चीज चेंज होती हो, या दोनों चेंज होती हो, तभी उसके अंदर कोई information हो सकती है, अगर उसके अंदर constant frequency अगर उसकी है it means उसके इंदर कोई भी information नहीं ठीक है एक ऐसा भी signal होता है वो हम communication जब पढ़ेंगे या सर जो भी पढ़ाएंगे आपको बताएंगे कि वही ऐसा कौन से signal होता है जिसका amplitude or frequency constant होती कभी भी change नहीं होती है ठीक है वो बाद में discuss करेंगे वो बाद का matter है लेकि मैंने आपको बता है कि जो signal होता है उसके अंदर एक चीज़ चेंज होएगी तभी उसके अंदर कोई information हो सकती है तो अगर frequency change हो रही है तो frequency change होने से क्या होगा कि कहीं ना कहीं कोई value होगी जिसके अंदर frequency minimum होगी और कहीं एक ऐसी value होगी जापर frequency maximum होगी मैं एक example अपको बना के दिखा देता हूँ यह देखो यह वाला signal है आपके पास इसके अंदर आप देखरो इसकी चोड़ाई कहीं पर कम है और कहीं पर ज़्याद है तो जहाँ पर यह gap कम है बिल्कुल narrow narrow से जो आपको peaks दिख रही है यहां पर frequency जाद है ठीक कैं यह gap जितना कम होगा वो उतनी frequency जाद सी ज़्याद है और जितना gap ज्याद है उतनी frequency कम है तो इसके अंदर frequency काई यह यह desarrollo है component से कहीं पर frequency कम है तो maximum frequency और minimum frequency ठीक है maximum frequency और minimum frequency उन दोनों का जो difference होता है उसको bandwidth को होता है ठीक है कि उस signal को transmit होने के लिए कहीं भी जाने के लिए कम से कम उतनी frequency तो चछे एक example discuss करते हैं आपने आज से 10-15 साल पहले कुछ TV देखे होंगे जिनके उपर एक antenna लगता था चत पे और वो हम use करते थे उनके साथ एक cable आती थी या simple जो आपके telephone की wire होती जिसमें सिर्फ 2 तार होते हैं copper के 2 तार होते हैं वो वाली cable हम अपने आज के दिन जो TV हम चलाते हैं cable से या DTS से उसमें हम use नहीं करते हैं क्यों नहीं use करते हैं? Use इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि उसकी bandwidth कम होती है जो पुरानी वाली cable थी वो आज जितनी bandwidth हम use कर रहे हैं उसको spot नहीं करते हैं उतनी bandwidth उसके अंदर से आहीं नहीं सकती है जिस frequency का signal आजकल हमारे पास आता है उस frequency के signals उस cable के अंदर से नहीं pass हो सकते तो comparatively, डिजिटेल की comparison में जब बात करी जाए तो analog signal को comparatively कम bandwidth चाहिए ठीक है? Analog को क्या चाहिए? कम bandwidth चाहिए तो analog के बारे में अभी हमने क्या-क्या बाते करी? Analog के बारे में अन बात करी analog signals को होते हैं, वो continuous होते है नेचल उनकी values infinite हो सकती है ठीक है और जनरली जो basic signal हम represent करते हैं वो sine wave से represent करते हैं किसकी बात कर रहे है analog की बात कर रहे है ठीक है उसके बाद हमने कहा कि भी जो bandwidth चाहिए होती है analog signal के लिए वो bandwidth comparatively कम चीए होती comparatively से मतलब क्या है digital के comparison में कम चीए होती है noise क्या होती है noise होती है कि आप कोई signal transmit कर रहे हो और उसके अंदर कोई unwanted चीज आजा है noise की definition होती है उसका मतलब ही होता है any unwanted signal वो हो जकता है किसी दूसरे के लिए तो बहुत important signal हो लेकिन जब हमें उसकी जरूरत नहीं है तो उसको हमारे लिए useless आपको सब्सक्राइब करें विए कोई फाइजा नहीं है इसका तो यह हमारे पास क्या है noise prone noise prone का मतलब prone का मतलब होती है कि वहां पर संभावित ठीक है कि वहां पर क्या है noise आने के chances ज़्यादा है analog signal के अंदर noise add होने का चांस ज़्यादा होती है डिजिटल के अंदर comparatively काम होते हैं, ठीक है, उसके बाद बात आती है कि अनलोग सिगनल कहां से जनरेट होते हैं, तो मैंने आपको सबसे बढ़िया एक्जाम्पल बता दे कि जो भी हम कुछ बोलते हैं, जो वेव जनरेट होती है, वो माईक से convert होके, जो electrical form में convert होता है सिगन का मतलब कि जरूर ही नहीं उसकी हर चगें पर कोई value हो, अगर है भी तो उसकी fixed values ही हैं, उसके अलावा कोई value हो, infinite values जो हम बात करते हैं, वो generally उसकी नहीं होते हैं, ठीक है, उसकी value या 1 होगी, या 0 होगी जब हम binary की बात करते हैं, लेकिन मैंने का, binary के अलावा भी digital signals हो सकते हैं, लेकिन generally हम जब भी digital की बात करते हैं, तो binary signals जो होते हैं, उसमें 2 ही होते हैं, 0 या 1, तो उसकी value fixed है, 2 ही values की हो सकते हैं, तीसरी values की नहीं होते हैं, ठीक है, तो basically जो digital signal होता है, उसको represent करा जाते है square वे, उससे जो अभी मैंने आपको दिखाया जाता है, एक मिनिट पह होते हैं, छोटे-छोटे squares, तो square wave, generally binary signal जो होता है, उसको square wave से हम represent करते हैं, ठीक है, उसके अलावा, जो digital signal है, उसको easily आप क्या कर सकते हैं, तो store कर सकते हैं, ठीक है, आपका signal easily क्या हो जाता है, store हो जाता है, फिर हमने बात करी की bandwidth, bandwidth जो होती है, वो ज्यादा चाहिए होती ह ठीक है, फिर एक बहुत ही important, जिसकी वज़े से digital सबसे ज़्यादा रोल में है, आजकर, कि noise immunity इसकी ज़्यादा है, immunity मतलब कि noise इसमें add होने के chances कम है, add हो भी जाए, तो easily remove करा जा सकता है, analog के अंदर बहुत मुस्किल है, अगर एक बार noise add होगी, तो उसको remove करना बहुत मुस एक बात करें तो अभी जैसे अभी तो आपने पढ़ा नहीं है, flip-flops होते है, shift register होते है, analog to digital converters होते है, तो इस तरह की बहुत सारी devices होती है, जिसे digital signal आपका produce होता है, ठीक है, तो ये बात थी digital signals के, और analog signals की, कि analog signal basically क्या होते है, digital signal क्या होते है, क्या उनका comparison होता है, ठीक है अब हम बात करते हैं, advantages of digital signal, ठीक है, digital signal या digital system जो होता है, उसकी क्या advantages होती है, क्यों हम यूज करते हैं, क्यों हम बार-बार digital चीजों के पीछे चल रहे हैं कि नहीं, digital होना चाहिए, आज कल हम जो भी चीज करीदते है, generally digital होती है, जैसे हम पहले घड़ी उस करते थे, generally सभी सभी के पास सभी वाली गड़ी होती थी, आज कलके है, डिजट वाली होती है, तो छोटे बच्चे भी जो होते हैं, जो 4-5 साल के बच्चे भी होते हैं, वो easily time बता देते हैं, जब कि उस गड़ी में time देखना बहुत ही, मुश्केल होता है, चलब बात करते हैं, तो क्या हो इस गनल्स के अंदर, वो digital signals के अंदर immunity काफी जादा है, noise add होने के chances बहुत कम, कोई भी unwanted signal, आपके signal में add होने के chances बहुत कम है, अगर add हो भी जाता है, तो उसको easily आपके हो सकते हो, रिमूज कर सकते हैं, वो टेक्नीक सम बाद में पढ़ेंगे, तो क्योंकि noise immunity है, तो reliable भी ज हो जाता है, human error क्या होता है, कि जैसे मैंने अभी आपका example कि घड़ी होती है, उसमें time आप देख रहे हो, तो बड़े से बड़ा भी आदमी जो जिसको बहुत साल होगे घड़ी उसकरते हैं, वो भी जब उसको time देखते हैं, तो एक आद minute की गलती करते हैं, चांस रहते हैं कि पूरे पूरे, क्योंकि वो सोई है, आप right side से देखोगे तो थोड़ी सी, एक minute कम देखेगी, left से देखोगे, एक minute ज्यादा देखेगी, सामने से देखोगे, सही देखेगी, तो वो depend करते हैं, ठीक है, तो उसमें human errors आते हैं, जबकि digital में क्या है कि आपके सामने लिखा ह होगा है कि भी क्या time होगा, आपको पढ़ना है वो, तो उसमें क्या हो human error होगा, ठीक है, human errors क्या हो जाते हैं, कम हो जाते है, easy to use है, digital चीजों को use करना आसान है, in comparison of analog, ठीक है, फिर जो digital devices होती है, वो comparatively lighter होती है, flexible होती है, flexible से मेरा मतला है, portable, ठीक है, easily, उसका weight आप देखो क्यों के कम होता है, same चीज analog लो, same चीज digital लो, तो digital का weight हमेशा आपको कम मिलेगा analog से, ठीक है, store, लेटा को store बरना असान है, अभी डिस्क्स कर रहा था कि भी, जो storage हो digital signal की काफी आसान, easily आप उसको क्या कर सकते हो, store कर सकते हो, ठीक है, तो यह सब advantages थी digital signals की, अब disadvantages की बात कर disadvantages होती है, ठीक है, तो disadvantages के bandwidth, सबसे पहले bandwidth, तो bandwidth जो होती है, वो digital signal की क्या होती है, ज्यादा होती है, in comparison of analog signal, analog signal को जितनी bandwidth चीज़ी होती है, digital signal को हमेशा उससे ज्यादा bandwidth चीज़ी होती है, उसके बाद एक चीज आती है, quantization, देखो यहाँ पे, जब भी हम signals की बात करते हैं, या communication की बात करते हैं, तो दो चीज़े हम discuss करते हैं, एक तो errors और एक noise, noise मैंने अभी आपको बता जीए, noise क्या होती है, noise होती है, कोई भी unwanted signal क्या होती है, noise होती है, ठीक है, कोई भी signal क्या होता है, noise होती है, जो हमें नहीं चीज़ी है, ठीक है, ऐसा signal जो हमें नहीं चीज़ क्या हुआ होता है कि किसी काम को करते गलती हो उसको क्या बोलता है एक क्कौनटाइजेशन की जब भी बात आती है तो क्वांटाइजेशन error होता है. Quantization error को आप आप ऐसे जयासे हम round off करते हैं. Round off का मतलब की मैं आपको काउंगे भी यह आपके पास इतने सारे numbers हैं और इनको आपने सिर्फ चार value पे fix करना है. चार का मतलब की पांटसो हो, 1000 हो, 1500 हो और 2000 हो. तो for example आपके पास था 1490 तो आपने उसको किस में consider करा 1500 में obviously करोगे क्योंकि सबसे नजदीग हो किस के 1500 के मैंने कहा जितने भी numbers है उनको आपने सिर्फ 4 category में रखना है कौन सी category में 500, 1000, 1500, 2000 तो 1490 को आपने 1500 में कर लिया ठीक है 2020 को आपने 2000 में कर लिया लेकिन exactly क्या है exactly तो उसकी value कुछ और है आपने क्या करा आपने उसको change कर दिया exact जो value थी उसको छोड़के और आपने उसको किसी दूसरी value के consider करे तो उससे क्या आता है थोड़ा error आता है तो जैसे आपने 1490 को 1500 में consider करा तो जो 10 points का error आपका वो आपका error है उसको ही हम क्या बोलते है quantization error तो जब भी आप analog signal को digital में convert करते तो quantization करते है और उसकी जैसे जो errors आता है उसको हम क्या बोलते है quantization error ठीक है तो यह आपके पास क्या है disadvantage है आपके digital signal ठीक है उसके बाद आता है कि जो system होता है वो थोड़ा सा complex हो जाता है complex मैंने का कि ज्यादे तर जो signal generate होते है वो आपके analog signals होते है कैसे signal generate होते है analog generate होते है आपको digital चाहिए तो आप उसको convert करते हो लेकिन यह communication का principle है या यह काव की nature का principle है कि information जिस form में यह signal जिस form में start होता last में जहां में भी वो चाहिए वो उसी form में चाहिए जिस form में वो generate हो था बीच में आपने उसके साथ क्या करा क्या नहीं करा वो ज्यदा matter नहीं करता है लेकिन last में जाके वो उसी form में होना चाहिए for example मैं बोल रहा हूं और मैं जो बोल रहा हूं वो आपके पास type होके आ रहा है एक paper पर लिखके आ रहा है आज पिल software आते हैं कुई मुश्किल नहीं है कि मैं जो बोलू हूं वो टाइप हो लेकिन वो उतना अच्छा नहीं है अच्छे का मतलब कि जो मैं बोल रहा हूं वो तो आप सुनके ही अच्छे का मतलब है कि मेरी जो आवाज है वो आपके पास आवाज की form में ही पहुचे तो ज्यादा अच्छे है तो signal जिस form में start हुआ था destination पर last में जहां पहुचना था वो उसी form में पहुचे जिस form में वो था ठीक है तभी उसका फाइदा है अधरवाइस उसका कोई फाइदा है ठीक है तो हमें करना क्या पढ़ता है कि पहले analog signal होता है उसको digital में convert करना पढ़ता है फिर जहां पर वो चाहिए होता है फिर वाप जाके उसी signal को digital से फिर दुबारा से analog में convert करना पढ़ा उल्टा ठीक है तो system क्या हो गया बढ़ गया complex हो गया मुश्किल हो गया ठीक है तो यह disadvantages हैं आपके digital signals की यह digital system ठीक है यह आपके digital signal की disadvantages ठीक है basically advantages बहुत हैं लेकिन disadvantages भी हैं ठीक है हरे चीज़ के अपने अपने चला देते है, 20-25 साल पीशे चले जाओ तो अनलोग सी काम चल रहा था, सारी चीज़े अनलोग थी, लेकिन फर्क है, क्या फर्क है, आपने 10-15-20 साल पहले टीवी देखा होगा, हो सकता है, आप में से पुछ की एज 15-20 साल से कम होगी सोरे, तो फिर भी आपने देखा होगा, पुराने टाइम में जो टीवी चलते थे, उनकी क्वालिटी क्या होती थी, आज जो टीवी चलते हैं, उनकी क्वालिटी क्या है, सिगनल की क्वालिटी देखो, स्क्रीन पे देखो, आवाज की क्वालिटी देखो, क्वालिटी इंप्रूव ही न, तो साउंड बहुत क्लिय रहे। वीडियो बहुत प्याय रहे। पिक्चर बेलकुल साफ दिखाई देगी है। पहले खुछ चैनल्स कम थे। आज कaráपि बाड़साफ ना वीडियो साफ आता था। गे लर्ड वीडियो मिदि आते हैं। तो आप पैसे की लिमिटेशन होगी है कि जितने चैनल बढ़ाते हो पैसे बढ़ जाते हैं तो कुछ लोगों ने कम कर लिया है तरवाइस 44 चैनल तो लगब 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 सब के टीज बे आते ही आते हैं ठीक है तो जरूरत क्या है डिजिटाइजेशन की समझ आई गया होगा बताने की ज़रूरत नहीं है कि जो प्रोसेस करना होता है जो नौइस इम्यूनिटी बढ़ानी होती है डेटा को स्टोर करना होता है वो सब चीज़े डिजिटल के अंदर आसान होती है इसलिए हम डिजिटल को यूज करते हैं अधर वाइस हम डिजिटल को यूज करते हैं अगर ज इड़ेंटीजी होती है फिर हमने पड़ा डिजिटल सिंनल्स क्या होता है फिर हमने उन दोनों का पड़ा कि थे क्या डिफ्रेंस है कौन सा अच्छ है कौन सा बुर है basically कोई भी चीज अच्छ रूरी है उती है सब अपने अपने फायले और नुक्शा होती है तो डिजिटल के अपने फाइले हैं, अपने नुक्षान है, अनलोग के अपने फाइले और अपने नुक्षान है, ठीक है, उसके अलावा फिर हमने पढ़ा कि भी क्या डिजिटल सिगनल जो है, उसके काफी अच्छा मानते हैं, यूज भी करते हैं, फिर भी उसकी क्या क्या है वह आने पढ़ी है तो basically three disadvantage होती है quantization error उसके अंदर होता है bandwidth उसके अंदर जादा ज्यादा यूस्टम ज्यादा मुस्किलान मुश्य कंप्लेक्स उसके अंदर हो जाता है तो ये सारी चीजे हमने पढ़ी Quantization मैंने आपको बताया क्या होता है Basically क्या होता है, जो आपके पास analog signal होता है उसको digital में convert करने की एक technique होता है, तरीका होता है, एक method होता है तो उसमें क्या करते हैं, उसके अंदर basically सबसे पहले samples लिए जाते हैं Sample का हम तो time interval fix कर देते हैं तो प्र 7 जोलों चां पर के लंगो तो चोरी 5 इंतर यूंदिक के दर कॉर Sampal लेंगेban सेंपल चेक भीहरे सेंपल लेगा्य वी इस जिए करभाया होग ईतने कब्रवल है पे बलाऍटैजेशन आफ में अब आपको बता है कि बहुत जैस क्या आपकोवन बेराइब había reve 1490 निटी ति लेकिन वे उसको क्या ले एफ 5,500 लेगा दो टीक है तो इस तरीके से वो क्या करते उसको convert करते हैकर करता है जो valueaten ती उसके अलावा उसकी value लेगा लेकिन उसके जरूरत क्या है उसकी यह गतिक तो अप्लीकेशन की बात करते हैं और की डिजटल सिगनल होता है उसकी क्या अप्लीकेशन हो सकती है तो अप्लीकेशन जितने भी एक्जंपल आप देखते हों electronics के लगवग लगवग हर जगे आप यूज कर सकते हो डिजटल सिगनल पर जहां अगर बैंडविड का इशू है वह भी कि लिपें जोगी आप सोच पे होकि यहां पर इलेक्ट्निक आप शीर निए हो सकती यहां पर यहां पर छोगी आप ऑधा हुँज हो कर सकते हैं अगर bandwidth का issue है, bandwidth जो है वो भी limited resource है, तो bandwidth का जहां पर issue होता है, वहाँ पर हम generally avoid करते हैं, उसमें भी कुछ जगह पर आगे हम discuss करेंगे, तो मैं आपको बता हूँ, कुछ ऐसी जगह हैं, जहां पर bandwidth बहुत crucial होता है, लेकिन फिर भी वहाँ पर हम दोनों का combination यूज करते हैं, digital as well as animal, तो क्या के example हो सकते हैं, electronics के वो सब आप सोच ही सकते हो, फिर भी hard field के अंदर यूज होती है, ठीक है, electronic items जो हैं, आपके computer हो गया, tv हो गया, यह सब तो हैं, इसके अलावा, जैसे automobile की बात करें तो आचके गाडियों के अंदर यूज होती है, जो आपका fuel control होता है, जो ignition system होता है, वो सब आजकल digitally controlled होता है, ठीक है, वो पुराने वाली चीज़े नेरी ही, oil जाता रहेगा, जलता रहेगा, आजकल आप देखतो, fuel efficient गाड़ियां बहुत आती है, नॉर्मली आजकल petrol से चलने वाली कोई भी गाड़ी 20 से कमी, नॉर्मली बड़ी गाड़ियों की बात टो की फीक दो चल्ता रहे छोटा आए, या लोर्ट ज्यादा ने केरी कर सकती थी चार-पांच आजकलों के ऑड़ जाती है, बड़ी तो भी असको दिक्कत होती ही तो इस तरहीं की चीज़ें यह जाए हैं, यह किसकी वज़ें से इस के ज़गए से किसकी वज़ें हैं, बह जब वी मसीने हैं, सब इलक्टोनिक मसीने यह दूज होती है thesh, okay आप फॉन में देखते हो इतने अच्छे एच्छे कैमरा आगे हैं 20-20 Mpx के कैमरा नॉर्मल ही फॉन के अंदर आपको मिल देखे हैं तो वह सब स्टोरिज की अगर हम बात करें कि इतनी ज्यादा स्टोरिज आपको मिलती है एक चोटा सा पेंट रही होता है आट ज्यीबी नॉर्मल है 16-्यीबी ज्याओ आग चार पांज साल पीछे चले जाओ चेहां में इतना बढा होता था तो आभी इतना इतना इंब और कि और भी होता लेकिन के कैपसेटी बढ़ गी है हार्डेस्ट की हम बात करें तो 512 MB से 10-15 साल पीछे चले जाओ तो MB से आपकी चलती थी और आज कर अपकी टेराबाइट्स तक आगी अलाकि वो अलग चीज है उसके बारे में बात में डिस्कूस करेंगी कि अग्जाटी उसके इंदर क्या चीज चेंज हो रही है क्या उसके इंदर है तो यह आपकी फर्स्ट उनेट थी आज इस लेक्चर के लिए इतना ही है तो कोई भी क्वेरी हो तो या तो आप मेरेको वट्सप कर सकते हूं या आप को बाता दूगा एक टाइम पिक्स कर देंगे आप मेरेको वोईस कोल करके कोई डाउट आप का कोई क्वेश्यन है तो पूछे तो फर्स्ट उनेट इसके सथ खताम हो गी है फर्स्ट चेप्टर काफी छोटा सा ही था इंट्रोड़क्शन था डिजिटल इलेक्ट्रोनिक्स का इसके बार दो नंबर सिस्टम हम पढ़ें लुटा है फोड़ा जो बढ़ा है मुस्कृल नहीं है पूछ असान एप डिजिटल पूछ आपको समझ नहीं है, ठीक है, तो be careful, पढ़ा ही करो, और कोई भी क्वेरी हूं, तो मैं ग्रूप में आपको टाइम बता दूआ, आप फॉन करके, और पूछ सकते हैं, ठीक है, या मैं आपको कोई कमेंट का ऐसा option दूआ, कि कमेंट बॉकस में आप question डाल सकते हैं, clear students, enough for today, thank you कर시면 के सकता है, जापको करते हैं, का बना जार पका बना एक है, झाल सकता हैं, पल्फजिशो, पीला राह रागण सकता हैं Αूस draining, जाल वे साथ ग्रूब में और कोच जए, और लिए दैना ये 국े थिता जापकों पलता हैं, जाब नाषब